आमादमी पार्टी रामपूर ने आज अपना स्थापना दिवस मनाया इसके लिए पहले पार्टी पदादी कारियों वो कारिकरताउनी पार्टी कारेले में कारिकरम का आयो जिन किया और उसके बाद रामपूर बाजार में सदभावना रैली भी निकाली आमादमी पार्टी हिमाशल में भी दिल्ली मॉडल लाना चाहती है जिसमें प्रदेश में अच्छी स्कूल, अच्छी विवस्ताएं, अच्छी शिक्षा, महिलाओं वो बुजर्गों का सम्मान, हर घर में पानी और बिजली और पानी के सुविधा देना चाहती है पार्टी के रामपूर विधान सबक्षेतर उदेई डोगरा ने कहा कि आमादमी पार्टी प्रदेश में तीसरे विकल्प के रूप में आगे बढ़ रही है, प्रदेश पे लगतार बदलाव की ओर बढ़ रहा है प्रदेश के अदर हम दिल्ली मोडल लाना चाहते हैं दिल्ली मोडल है आम आदमी को जो डिल्ली में जो सुविधाय दी जा रही है वो हिमाचल प्रदेश में भी दी जाए जैसे यहां अच्छे स्कूल बने, स्वास्ते अच्छा हो, शिक्षा अच्छी हो, हर घर को पानी आए, हर घर में बिजली आए और महीलों की सुरक्षा हो, उसके फशाद बज़रुगों का समान हो और बेरोजगारों को बेरोजगार मिले चाहते हैं अगर जैसे हिमाचिल प्रदेश जो है, एक बदलाव के तरफ बढ़ रहा है, जैसे हिमाचिल प्रदेश में अब इसे विकल्क के रूप में आम आदमी पार्टी आ चुकी है, रामपुर के अंदर भी हम एक विकल्क देकर आए हैं और ये विश्वास करते हैं कि हम रामपूर की जो समस्या है वो अपने उठाते हुए सामने रखेंगे और लोगों की बीच जाएंगे लाइब टाइम्स टीवी के लिए रामपूर से अतुल कश्रप के रिपोर्ट हिमाचल के सबसे बड़ी ओटो डिलर्शिप गोईल मोटर्स में नौकरी करने का सुनेहरा अफसर सोलन्च, शिमला, सिर्मा और और की नौर में चाहिए सेल्स एग्जिक्यूटिव, सर्विस एग्जिक्यूटिव, फिल्ड एग्जिक्यूटिव, मोटर मग्यानिक और ड्राइवर, शांदार करियर समभावना हैं वह इंडस्ट्री में बेहतरिन सैलरी पैकेज तो आज ही कॉल करें, 94-180-35372 पर और इमेल से भेजे अपना बायो डाटा, hr-goingmotor.com पर